जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत करता हूं मैं आप सभी का आज के सेशन में। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के कोटा से रिलेटेड क्वेरी को। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे राकेश उपाध्याय जी की क्वेरी को। राकेश उपाध्याय जी बोलते हैं कि आ, उनकी जो टोटल फैमिली इनकम है वो तीन लाख रुपए से कम है। उनका टू स्टोरीज हाउस है जिसमें कि वो रहते हैं, लेकिन वो उनके ग्रैंड मदर के नाम पे रजिस्टर्ड है। उनके पास और कोई लैंड नहीं है, ना उनके पापा जी के, ना उनके मम्मी जी के नाम पे, ना उनके भाई के नाम पे। तो क्या वो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के का सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, उसको उसके लिए एलिजिबल है या नहीं? आ, राकेश जी, जैसा कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की कंडीशन बताती है कि जो एनुअल फैमिली इनकम है वो आठ लाख रुपए से कम होनी चाहिए, जैसा कि आप बोल रहे हैं, तो आप इस कंडीशन को फुलफिल करते हैं। और जहाँ फैमिली की बात होती है, जो फैमिली टर्म है, तो इसकी डेफिनेशन कहती है कि आ, फैमिली में जो शामिल होते हैं, जो मेंबर्स काउंट होते हैं, उसमें वो कैंडिडेट जो क्लेम करने जा रहा है, उसके मम्मी और पापा, उसके भाई बहन जो 18 साल से कम है, उसके स्पाउस यानी कैंडिडेट अगर मेल है तो उसकी वाइफ और अगर फीमेल है तो उसके हस्बैंड, और उसके बच्चे जो 18 साल से कम है। इन लोगों की जो आ, ये जो मेंबर्स हैं ये फैमिली की डेफिनेशन में काउंट होते हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस फैमिली की जो आ, इस ये जो फैमिली मेंबर्स हैं इसमें दादी जी यानी कि ग्रैंड मदर या ग्रैंड फादर दादाजी काउंट नहीं होते हैं, वो इसमें नहीं आते हैं। तो अगर आपकी जो प्रॉपर्टी है, टू स्टोरीड प्रॉपर्टी है, वो अगर आपके दादी जी के नाम पे है, आपके ग्रैंड मदर के नाम पे है, तो ग्रैंड मदर आपकी फैमिली की डेफिनेशन में नहीं आती हैं। तो डेफ तो ग्रैंड मदर की जो इनकम है वो टोटल इनकम में काउंट नहीं होगी, और आपकी ग्रैंड मदर की जो प्रॉपर्टी है वो प्रॉपर्टी के क्राइटेरिया में काउंट नहीं होगी, क्योंकि दादी जी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन की जो फैमिली की डेफिनेशन है उसमें वो काउंट नहीं होती है। जब तक वो प्रॉपर्टी दादी जी के नाम पर है, ऑफिशियली उन्होंने ट्रांसफ़र नहीं किया है आपके, आपके फादर के नाम पे या आपके भाई के नाम पे, तब तक वो दादी जी के नाम पर ही रहेगी ऑफिशियली, और वो आपकी इनकम क्राइटेरिया और आपकी प्रॉपर्टी, तो वो आपकी प्रॉपर्टी क्राइटेरिया में काउंट नहीं होगी। तो आ, राकेश जी, इनकम और प्रॉपर्टी पॉइंट ऑफ व्यू से आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए एलिजिबल हैं। आप इस इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के 10% रिजर्वेशन को आप अवेल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। आज जो राकेश जी की क्वेरी थी ये कहीं ना कहीं आपके लिए भी मददगार साबित होगी, हेल्पफुल साबित होगी। अगर इसके बाद भी आपकी कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, मैं उसका रिप्लाई करूंगा, और अगर ज़रूरत होगी तो मैं इसी तरह एक डेडिकेटेड वीडियो आपके लिए लेके आऊँगा। Friends, I am wishing you very very best of luck for all of your endeavours. जय हिंद दोस्तों।